पहले नासा, रूस और चीन और अब भारत. क्यों चांद को अपनी मुठी में करना चाहती है पूरी दुनिया? और क्या है चंद्रमा से जुड़े वो डाक सीक्रिट्स जो स्पेस एजेंसियां हमसे छुपा रही हैं? जानेंगे धर्ती से चांद तक के इस रुमांचक सफर के बारे में. दोस्तों, भारत के चंद्रियान 3 ने विक्रम लेंडर चांद की सतह पर सौफ्ट लेंडिंग करेगा. वहीं रूस का लूना 25 भी चांद की तरफ रवाना हो गया है. जबकि साल 2024 में नासा भी अपने आर्टेमिस प्रोग्राम के तहत एक बार फिर वेग्यानिको यानि एस्ट्रोनाट्स को चांद पर भेजने वाला है और चीन भी जल्द ही एक और मून मिशन करने वाला है. लेकिन अब सवाल आता है कि इन सभी देशों को चांद पर ऐसा क्या दिख गया जो चारों और चांद पर पहले पहुँचने की होड मची हुई है. और चांद से प्रिथवी से 384,400 किलो मीटर दूर है. और अगर हम सीधा रास्ता पकड़ते हैं, तो इसी के आसपास डिस्टेंस में ही हम चांद की सतह पर पहुँच जाएंगे. जबकि भारत के चंद्रियान तीन के रास्ते से हमें चांद पर पहुँचने में 42 दिन लगेंगे. क्योंक कि यह रास्ता काफी किफायती तो है, लेकिन इसमें हमें एस्ट्रोनॉट के लिए बहुत खाना, ऑंक्सीजन और पानी की जरूरत पड़ेगी, जिसे स्टोर करने के लिए बड़ा स्पेसक्राफ्ट चाहिए होगा. और इस रास्ते से जाने पर 30 लाख किलो मीटर की दूरी उतारेगा. तो बाहर आने के लिए आपको सबसे पहले अपना स्पेस सूट पहनना होगा, क्योंकि चान्द पर काफी पतला वातावरण है और इसमें ऑंक्सीजन मौजूद नहीं है. इसी वजह से सांस लेने के लिए आपको स्पेस सूट के पीछे लगे अक्सीजन किलोग्राम है, तो चान्द पर यह सिर्फ 10 किलोग्राम हो जाएगा. इसी वजह से पहली बार चान्द पर कदम रखते ही, शुरुआत में आपका बैलेंस बिगड़ेगा और आप चलने के बजाए उच्छलते हुए नीचे भी गिर सकते हैं. इसलिए चान्द की सतह पर और यह 100 सेंटीमीटर से लेकर 25 किलोमीटर तक बड़े हैं. वहीं चान्द की मिट्टी, यानि की लूनर सॉयल बिलकुल जुआला मुखी से निकलने वाली राक चितनी पतली है और इसका रंग भी पृत्वी की मिट्टी से ज्यादा डार्क, बिलकुल सीमेंट की तरह होता ह इस मिट्टी में खुरदरापन्ना होने की वजह से आप जैसे ही इस पर कदम रखेंगे तो आपके पैरों के निशान बन जाएंगे. जिस वजह से चान्द पर सबसे पहले कदम रखने वाले एस्ट्रोनौट नील आर्मस्ट्रांग और बज एल्रिन के पैरों के निशान आ काफी छोटा लगता है और चान्द से देखने पर प्रित्वी बहुत बड़ी दिखाई देती है. और यहां से धर्ती की खूपसूर्ती देखकर आप खुश हो जाओगे. अब अगर आप चान्द के उत्तरी धुरुव पर लैंड करोगे, तो आपको अपने आस-पास भूत और खाने के रैपर्स और बिस्किट हैं. वहीं अगर आप चान्द के दक्षणी धुरुव पर उस जगह उतरते हैं, जहां चार साल पहले चंद्रियान दो क्रैश लैंड होकर गिरा था, तो वह आज भी आपको उतनी बुरी कंडीशन नहीं मिलेगा. क्योंकि क्रास लैंड होने के बाद ना तो वह बारिश और नहीं तूफानी बवंडर से रूबरू हुआ है. इसलिए अगर आप उसे अपने स्पेस क्राफ्ट में फिट करके प्रिथवी पर वापस ले आएं, तो उसे ठीक करके वापस भेजा जा सकता है. दोस्तों, आप ये तो जानते ही होंग कि स्पेस के सभी ओमजेक्ट्स पर अचानक उलका पिंडों की बारिश होने लगती है. ये तो अच्छा है कि प्रिथवी की मैगनेटिक फील्ड इन उलका पिंडों को या तो साइड में धकेल देती है, या फिर ग्रेविटी और एट्मोस्फियर. इसे धरती तक पहुँच के पहले ही जला कर राक कर देते हैं. लेकिन चान्द की मैगनेटिक फील्ड प्रिथवी के मुकाबले काफी कमजोर है. इसकी ग्रेविटी भी कम है और यहां घना वातावरन भी मौजूद नहीं है. इसी वजह से चान्द पर लगातार उलका पिंडों की बारिश होती रहती है. ऐसे में कोई भी उलका पिंड गिरकर आपको पलभर में मौत के घाट उतार सकता है. इसलिए आपको उलका पिंडों पर नजर लगाए बैठे कमांड सेंटर के वज्यानिकों से लगातार संपर्क बनाए रखना होगा. अब अगर आप सोच रहे हैं कि आप अपने किसी होंट हिलते हुए तो देखेगा, लेकिन आपकी आवाज नहीं सुन पाएगा. इतना ही नहीं चांद पर आपको अपनी आवाज तक नहीं सुनाई देगी. मानो जैसे मोबाइल की तरह किसी ने आपको भी साइलेंट मोड पर डाल दिया है. हालांकि एस्ट्रोनौट चांद पर अपने काम को पूरा करके जब आप सोने जाएंगे तो सुबह आपको सूरज की रोशनी नीन से नहीं जगाएगी. क्योंकि चांद को अपनी धुरी पर घूमने में 28 दिन लगते हैं. जिस वजह से चंद्रमा पर एक दिन 14 दिन का होता है. और 14 दिन की रात होती है. यान कि भूत काल में वहाँ कोई एलियन सभिता बसी थी. चंद्रियानेक ने चांद की सतह पर वाटर आइस और हाइडरो के रूप में पानी की खोज की है, जो इंसानों के जीवन के लिए काफी जरूरी है. इसके अलावा अंतरिक्ष में चांद ही पृत्वी के सबसे करीब है. इसलिए भविश्य में वहाँ जाकर बसना हमारे लिए काफी किफायती साबित होगा. वहीं यहाँ पर हम एक और स्टेशन भी बना सकते हैं. इन ही कारणों की वजह से सभी स्पेस एजेंसी चांद में सबसे ज्यादा दिलचस्पी दिखाती है. तो दोस्तों अगर भविश इसी ही नॉलेज के बल वीडियो के लिए अपने भरोसे मन्द चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन को आल पर सिलेक्ट करना बिलकुल न भूलें. वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद.